नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ED की कस्टडी में है। खुद को ईमानदार बताने वाले सीएम भ्रष्टाचार के मामले में फंस चुके हैं। इस बीच आम आदमी पार्टी के तरफ से केजरीवाल की गिरफ्तारी को एक साजिश बताया जा रहा है। वहीं खुद केजरीवाल का कहना है कि ED आम आदमी पार्टी को मिटाना चाहती है, खत्म करना चाहती है। दूसरी तरफ सीएम केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल काफी एक्टिव हो गई हैं। एक के बाद एक वीडियो बयान सामने आ रहा है जिसमें वो भावुक होकर दिल्ली की जनता को अलग अलग संदेश देती नजर आ रही हैं। इन सब के बीच केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है, जिस पर तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं और बवाल मचा हुआ है। ईमानदार केजरीवाल पर भ्रष्टाचार का आरोप, पहले एलजी वीके सक्सेना ने भेजी थी चिट्ठी, इक्कीस मार्च को गिरफ्तार हो गए केजरीवाल। एलजी का केजरीवाल पर कई गंभीर आरोप। सीएम केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद कई तरह की बातें निकलकर सामने आ रही हैं, जिसने बवाल मचा दिया है। ED custody के बाद एक और मामला सामने आया है जिसने सबको हैरान कर दिया है। स्टोरी में आगे बताएंगे केजरीवाल के फोन के पासवर्ड को लेकर क्या कह रही है आतिशी। लेकिन सबसे पहले बात एलजी वीके सक्सेना की एक चिट्ठी की। दरअसल दिल्ली की निरस्त आबकारी नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ED की हिरासत में हैं। कोर्ट ने उन्हें एक अप्रैल तक के लिए ED की रिमांड भेज दी है। केजरीवाल पर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए गए हैं। इस बीच एक नया मामला सामने आया है। दिल्ली के उपराज्यपाल ने गिरफ्तारी से ठीक एक दिन पहले इक्कीस मार्च को केजरीवाल को चिट्ठी लिखी थी। राजनिवास का आरोप है कि उपराज्यपाल वीके सक्सेना के पत्र के बावजूद केजरीवाल सरकार की ओर से कोई कदम नहीं उठाया गया, यानी कि यह भी केजरीवाल के तरफ से मनमानी की गई। गौर करने वाली बात यह है कि यह मामला मेडिकल कॉलेज में पढ़ने वाली एमबीबीएस की दो छात्राओं के यौन उत्पीड़न से जुड़ा हुआ है। राजनिवास के अधिकारियों ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने चौदह फरवरी से उस फाइल पर कोई कार्रवाई नहीं की जिसमें उस मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य को हटाने की सिफारिश की गई है, जहां महिलाओं का यौन उत्पीड़न किया गया था। अधिकारियों ने बताया कि दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने इस मामले में केजरीवाल को इक्कीस मार्च को उनकी गिरफ्तारी से पहले एक पत्र भेजा था। वहीं उपराज्यपाल सक्सेना ने आरोप लगाया कि केजरीवाल की अकर्मण्यता के कारण न तो स्थानांतरण, तैनाती यानी कि ट्रांसफर पोस्टिंग और न ही संवेदनशील मामलों पर कार्रवाई की जा सकी। इस पर पलटवार करते हुए दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज ने कहा कि सक्सेना ने पहले भी मुख्यमंत्री से सलाह किए बिना अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की है। भारद्वाज ने बीस मार्च को उपराज्यपाल को एक पत्र लिखकर सरकारी मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य को तत्काल हटाने की मांग की थी। भारद्वाज ने आरोप लगाया कि वह पीड़ितों के साथ सहयोग नहीं कर रहे और मामले को आगे बढ़ाने में हतोत्साहित कर रहे हैं। सक्सेना ने पहले ही दिल्ली पुलिस को आपराधिक कार्रवाई में तेजी लाने का निर्देश दिया है और मुख्य सचिव को मामले में अनुशासनात्मक कार्रवाई में तेजी लाने का भी निर्देश दिया है। दरअसल इकतीस जनवरी को मेडिकल कॉलेज के एक प्रोफेसर ने एम बी बी एस की दो छात्राओं के खिलाफ कथित तौर पर अश्लील टिप्पणी की और उन्हें गलत तरीके से छूने की कोशिश की, जिसके बाद छात्राओं ने एक फरवरी को प्राचार्य के कार्यालय में अपनी शिकायत दर्ज कराई थी। इसी मामले को लेकर दिल्ली के उपराज्यपाल ने गिरफ्तारी से ठीक एक दिन पहले इक्कीस मार्च को केजरीवाल को चिट्ठी लिखी थी, जिसके बाद राजनिवास का आरोप है कि उपराज्यपाल वीके सक्सेना के पत्र के बावजूद केजरीवाल सरकार की ओर से कोई कदम नहीं उठाया गया, कोई ध्यान नहीं दिया गया। और अब आपको बताते हैं कि पासवर्ड पर सियासत कैसे हो रही है। दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ED की कस्टडी में है। वहीं दिल्ली सरकार में मंत्री और आप नेता Atishi Marlena ने ED पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि ED को अरविंद केजरीवाल के फोन का पासवर्ड क्यों चाहिए। आतिशी ने कहा कि जो फोन कुछ समय पहले तक अरविंद केजरीवाल इस्तेमाल कर रहे थे, उस फोन का पासवर्ड ED को क्यों चाहिए? वो दरअसल ED को नहीं, BJP को चाहिए। आतिशी ने आगे कहा कि ED को वो पासवर्ड इसलिए चाहिए ताकि उस फोन के जरिए इंडिया की चुनावी तैयारी और रणनीति जानी जा सके। दिल्ली और पंजाब की तेईस लोकसभा सीटों में किस तरह चुनाव लड़ रहे हैं, ये जानी जा सके। आतिशी ने कहा कि आम आदमी पार्टी की चुनावी रणनीति और तैयारी की जानकारी BJP को चाहिए, इसलिए अरविंद केजरीवाल के फोन के पासवर्ड की जरूरत ED को नहीं, BJP को है। आतिशी ने ED पर आरोप लगाते हुए कहा कि कोर्ट में बहस के दौरान BJP के मकसद को अनजाने में सबके सामने रख दिया। ED ने कहा कि हमें केजरीवाल को कुछ दिन और रिमांड में रखने की जरूरत है, क्योंकि केजरीवाल ने अपने फोन का पासवर्ड हमें नहीं बताया। आतिशी ने आगे कहा कि ED ने ही कुछ दिन पहले कहा कि आबकारी नीति बनने के समय केजरीवाल जी के पास जो फोन था वो फोन अरविंद केजरीवाल जी के पास नहीं मिला। शराब नीति तो दो हज़ार इक्कीस बाईस की है। प्रवर्तन निदेशालय ने खुद कहा कि जो केजरीवाल का फोन जब्त किया है वह कुछ ही महीने पुराना है, तो ED बताएं कि कुछ महीने पुराने फोन को ED क्यों देखना चाहती है, क्योंकि यह शराब नीति से जुड़ा हो ही नहीं सकता। उस फोन के अंदर क्या मिलेगा जबकि वह कुछ महीने पुराना है। वहीं आतिशी ने कहा कि कुछ महीने पुराने फोन में लोकसभा चुनाव लड़ने की रणनीति मिलेगी। इंडिया अलायंस के साथ केजरीवाल क्या बात कर रहे हैं वो जानने को मिलेगा। अरविंद केजरीवाल के फोन में लोकसभा क्षेत्र के हिसाब से सर्वे मिलेगा, जहां पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ रही है।
आम आदमी पार्टी का पूरा कैंपेन प्लान मिलेगा, आपका आने वाले लोकसभा चुनाव में क्या कम्युनिकेशन प्लान है वह सब मिलेगा। ED को केजरीवाल जी के फोन का पासवर्ड नहीं चाहिए, बल्कि BJP पार्टी को केजरीवाल जी के फोन का पासवर्ड चाहिए। आतिशी ने कहा कि BJP जानना चाहती है कि आम आदमी पार्टी की चुनाव में क्या तैयारी है। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, असम और गुजरात में आम आदमी पार्टी की क्या तैयारी है। इंडिया गठबंधन में देश भर में जो चुनावी सर्वे करवाए हैं वह सर्वे क्या कह रहा है। इसलिए केजरीवाल जी के फोन का पासवर्ड ED को नहीं BJP को चाहिए। इस बीच बता दें कि आपका विरोध प्रदर्शन कैंसिल कर दिया गया है, जिसकी वजह बताते हुए आतिशी ने कहा कि इंडिया अलायंस इकतीस तारीख की रैली में व्यस्त है, बाकी सारे विरोध प्रदर्शन उसके बाद में होंगे। बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री और आप संयोजक अरविंद केजरीवाल को प्रवर्तन निदेशालय ने स्पेशल कोर्ट में पेश किया। यहां ED ने फिर केजरीवाल की सात दिन की हिरासत मांगी। ED का कहना था कि केजरीवाल पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहे हैं, उनका एक अन्य आरोपी से आमना सामना करवाना है। वहीं अरविंद केजरीवाल ने अपनी गिरफ्तारी पर सवाल उठाए थे। उन्होंने पूछा, मुझे गिरफ्तार क्यों किया गया? मेरे खिलाफ कोई आरोप नहीं है। क्या मेरी गिरफ्तारी के लिए कोई पर्याप्त आधार है? किसी कोर्ट ने अब तक मुझे दोषी नहीं माना है, फिर मुझे क्यों गिरफ्तार किया गया? मेरे खिलाफ कोई आरोप नहीं है। इसके बावजूद केजरीवाल को कोर्ट से कोई राहत नहीं मिली। अदालत ने केजरीवाल की रिमांड एक अप्रैल तक बढ़ा दी। बता दें कि दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में अरविंद केजरीवाल को ED ने इक्कीस मार्च को गिरफ्तार किया था। केजरीवाल को कोर्ट ने सात दिन की कस्टडी में भेजा था। उनकी कस्टडी समाप्त होने जा रही थी। इस पर ED ने उन्हें दिल्ली की राउज एवेन्यू स्थित विशेष अदालत में पेश किया, जिसके बाद कोर्ट ने केजरीवाल की रिमांड चार दिनों के लिए और बढ़ा दी। अब ED को केजरीवाल की रिमांड एक अप्रैल तक मिल गई है। वहीं सुनवाई के दौरान कोर्ट में केजरीवाल ने यह भी कहा, अच्छे माहौल में मुझसे पूछताछ हुई है, केस में मेरा नाम सिर्फ चार बार आया है। ED ने कोर्ट में कहा कि पूछताछ के दौरान केजरीवाल के बयान दर्ज किए गए हैं। हम चाहते हैं कि केजरीवाल का सामना दीपक चागेला, गोवा के आप नेता से कराया जाए। ED का कहना था कि हम मामले के बारे में पूरी जानकारी इकट्ठा करना चाहते हैं, वो जानबूझकर जानकारी और अपना I T R साझा नहीं कर रहे हैं। ED इससे पहले दीपक चागेला का बयान दर्ज कर चुकी है। वहीं केजरीवाल का कहना है कि यह मामला फिलहाल दो साल से चल रहा है, अभी तक किसी भी कोर्ट ने मुझे दोषी नहीं माना है। सी बी आई ने इकतीस हजार पेजों की चार्जशीट दायर की है, ED ने पच्चीस हजार पन्नों की चार्जशीट दायर की है। अब तक चार बयानों में मेरा नाम आया है। केजरीवाल ने उन बयानों को पढ़कर सुनाया जिसमें उनका नाम लिया गया है। तो कोर्ट में सुनवाई के दौरान केजरीवाल अपनी वकालत खुद करते नजर आए। हालांकि इससे कोई फायदा नजर नहीं आया। अब हिरासत बढ़ने के बाद केजरीवाल की हालत खराब हो गई है, क्योंकि ED अब उन तमाम सवालों के जवाब केजरीवाल से जानेगी जो वो जानना चाहती है, जिसके लिए हिरासत को आगे बढ़ाया गया है।
चाहे केजरीवाल खुशी खुशी बताएं, कोई बहाना बनाएं या फिर ED के सामने बच्चों की तरह रोकर ही क्यों ना बताएं। इस स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।